जितने भी थर्ड ईयर के डियर स्टूडेंट हैं, आपको पता है कि मैंने इससे पहले वाला इक्कीसवें नंबर का ही वीडियो का, ठीक है ना, जो मैंने एक क्वेश्चन कराया था ट्विंस प्रेगनेंसी, समझ गए, ट्विंस प्रेगनेंसी के बारे में, ट्विंस प्रेगनेंसी के बारे में जुड़वा गर्भावस्था या फिर इसी को हम लोग मल्टीपल प्रेगनेंसी भी जो है हम लोग पढ़े थे कि एक समय में मल्टीपल प्रेगनेंसी होने का क्या मतलब होता है, क्यों होता है, सारा चीज़ पढ़ा दिए थे, लक्षण, कारण, निदान सब चीज़ पढ़ा दिए थे, जटिलता भी पढ़ा दिए थे। अब एक चीज़ मैंने बता दिया था कि प्रबंध आपका बच गया है, जो कि प्रबंध भी बड़ा है, तो इसके समझने के लिए एक वीडियो में अलग अलग करेंगे। तो आज हम लोग प्रबंध ही करेंगे ट्विंस प्रेगनेंसी का, क्योंकि आपके एग्जाम में हो सकता है कह दे कि ट्विंस प्रेगनेंसी या मल्टीपल प्रेगनेंसी का मैनेजमेंट बताइए, तो मैनेजमेंट भी सिर्फ पूछ सकता है। और दूसरा चीज़ ये है कि आपसे ये भी पूछ सकता है कि ट्विक ट्विंस प्रेगनेंसी अगर लॉन्ग में पूछेगा तो आपके ये प्रश्न जरूर पूछेंगे कि ट्विंस प्रेगनेंसी के बारे में आप ट्विंस प्रेगनेंसी के बारे में ज़रूर बताएं, समझ गए, ट्विंस प्रेगनेंसी के बारे में। जुड़वा, देखिए जुड़वा और मल्टीपल दोनों समझा दिए हैं कि मल्टीपल होगा तो उसमें दो या दो से अधिक जो है जितना हो जाए, दो चार छः जितना हो जाए गर्भ में, लेकिन दो का मतलब सिर्फ दो ही होगा, समझ रहे हैं ना, तो वो जुड़वा होगा। हो गया। तो आज हम लोग चलते हैं इसके प्रबंध को देखेंगे कि कैसे अगर दो या दो से अधिक अगर गर्भ में बच्चे रहते हैं तो क्या-क्या प्रबंध हम लोग को करना पड़ेगा एज ए नर्स, ठीक है ना। तो प्रबंध चलिए देखते हैं। सबसे पहला कोई भी चीज़ का प्रबंध होता है वह प्रसव से पूर्व होता है। आपको पता है कि नॉर्मली आप लिखने के लिए एक प्रसव से पूर्व, एक प्रसव के जो है दौरान और एक प्रसव के बाद, यही तो मेनली रूप से आपका यही जो है तीन स्टेप होता है किसी भी प्रबंध नर्सिंग देखने का। तो चलिए आज हम प्रसव से पूर्व का देखभाल पहले देखते हैं। तो चूंकि ट्विंस प्रेगनेंसी है, क्या होता है सब चीज़ बता दिए हैं। तो देखिए कभी भी प्रबंध हम लिखते हैं ना, तो जब हमको बीमारी के बारे में पता है, समझ लीजिए जब आपको बीमारी के बारे में पता है, समझ गए, इसके क्या कारण होते हैं, कारण के बारे में आपको पता है, समझ गए, इसके जो है लक्षण के बारे में आपको पता है। तो जब ये तीन चीज़ आपको पता है कि क्या होता है, क्या कारण है, क्या लक्षण होंगे, तो आप जो है आराम से जो है क्या कर सकते हैं, प्रबंध आप लिख सकते हैं। चाहे कोई दवाई देने की बात हो, चाहे नर्सिंग प्रबंध की बात हो, आप आराम से लिख सकते हैं। आप जानते हैं कारण, जानते हैं लक्षण, जानते हैं इसके बारे में, तो आप ऑटोमेटिक क्या होता है उसका प्रबंध करेंगे, किन किन कारणों से होगा उस कारणों के दूर करेंगे, समझ गए, कौन कौन सा लक्षण होता है तो उस लक्षण के लिए जो है काम करेंगे। और यही तीनों स्टेप में तो हमारा प्रबंध छुपा रहता है ना। चलिए प्रसव पूर्व देखभाल। अब ये प्रबंध लिखने का अपना अपना तरीका है। कितना लोग क्या करते हैं, सीधा एक दो तीन चार पाँच छः सीधा ऐसे लिखते चले जाते हैं। और अच्छे लोग जो होते हैं लिखते हैं स्टेप बाय स्टेप, पहले प्रॉब्लम को चुन लेते हैं, पांच प्रॉब्लम को, और उन पांचों प्रॉब्लम के लिए काम करते हैं, दो दो चार चार पॉइंट सब में लिखते हैं ऐसे, समझ गए। चलिए बाकी चलिए हम बताते हैं। प्रसव पूर्व देखभाल, इसे एंटीनेटल केयर भी कहते हैं, समझ गए, जो कि पढ़ा दिए हैं। प्रसव से पहले, प्रसव मतलब लेबर से पहले, समझ गए, लेबर अभी महिला को नहीं हो रखा है तो उससे पहले, मीन्स उससे पहले का मतलब क्या कि गर्भ अवस्था, जब अवस्था गर्भ का हो तो मतलब लेबर से पहले का अवस्था है, तो उसी को हम लोग जो है गर्भ अवस्था भी जो है कहते हैं, और उसी को प्रसव से पूर्व भी कहते हैं, समझ गए। तो देख लीजिए, बहुगर्भा स्त्री की शीघ्र जांच करके निदान कर लेना चाहिए। प्रसव यानी गर्भ के समय, प्रसव से पूर्व अगर थोड़ा भी महसूस लगे कि बहुगर्भा मल्टीपल प्रेगनेंसी का चांसेज है इस महिला में, तो उसे तुरंत जांच करके जो है उसका निदान कर लेना चाहिए, समझ गए, जांच करके निदान कर लेना चाहिए, पता कर लेना चाहिए, और उसी के अनुसार हम लोग प्रबंध भी करते हैं। ओके, मल्टीपल प्रेगनेंसी में कोई कई खतरे हो सकते हैं, अतः इस प्रकार की जो गर्भावस्था को प्राथमिकता देनी हाई रिस्क प्रेगनेंसी मानना चाहिए, समझ गए। देखिए होता यह है कि जैसे मान गए कोई महिला है, अगर वह जांच करवाई, अल्ट्रासाउंड करवाई और वो उसे पता लग गया कि जो है इसमें दो या तीन या चार जो है इसमें क्या है, गर्भ में शिशु है, तो चूँकि पता लगने के बाद अगर आपको महिला अगर कैपेसिटी है इस चीज़ को रखने का, तो वह जो है रख सकती है। क्यों? क्योंकि अगर मल्टीपल प्रेगनेंसी होता है तो उसमें हाई रिस्क प्रेगनेंसी का खतरा रहता है। अब हाई रिस्क प्रेगनेंसी क्या है मैं आपको बता दिया हूँ, यहाँ पे उच्च जोखिम रहता है, बहुत सारे प्रॉब्लम होने लगेगा पेशेंट के अंदर, गर्भवती महिला के अंदर। तो अगर <clears throat> महिला के लिए यह प्रेगनेंसी अगर खतरा है तो उसका कोई दूसरा उपाय करवा सकते हैं पहले से ही, समझ गए। अगर महिला नॉर्मल है, वह अपने आप को मजबूत है, तो अपनी मन रख सकते हैं, लेकिन पता तो चल जाएगा ना, ये चीज़ होता है, समझ गए। नेक्स्ट पॉइंट है, महिला को संतुलित पोषण आहार व शारीरिक आराम प्रदान करनी चाहिए। अब जो महिला प्रेगनेंसी है, खासकर मल्टीपल प्रेगनेंसी है उसमें, या ट्विंस प्रेगनेंसी है, वैसे महिलाओं के पोषण आहार बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। ओके, अच्छे पोषण, संतुलित पोषण, शारीरिक आराम भी ज़्यादा से ज़्यादा देना चाहिए। ऐसे महिलाओं को ज़्यादा काम नहीं करवाना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा आराम ही देवाना चाहिए। ओके, ये सब प्रसव से पहले की देखभाल यानी गर्भ के दौरान। प्रसव पूर्व सभी जांचें समय से करनी चाहिए, जैसे रक्त परीक्षण, अल्ट्रासोनोग्राफी आदि।
लेबर से पहले, मतलब चूँकि हम लोग लेबर से पहले का ही देखभाल कर रहे हैं, तो लेबर से पहले ब्लड एग्जामिनेशन, यूएसजी जो है जांच करवानी चाहिए। किसी भी प्रकार के जटिलता को तुरंत दूर करना चाहिए, जैसे प्री एक्लेम्पसिया, मधुमेह आदि। अब होता यह है कि प्रेगनेंसी जो प्रेग्नेंट वोमेन होती है उसमें बहुत सारे जटिलता होते हैं, सूजन होना, चक्कर आना, ठीक है ना, मॉर्निंग सिकनेस जिसको बोलते हैं, प्री एक्लेम्पसिया होता है जिसमें बीपी बढ़ जाना, पैर और फेस में सूजन आ जाना, समझ गए ना। तो ये सब जो है महिलाओं में अगर हो तो उसका तुरंत जो है जटिलताओं को दूर करनी चाहिए, समझ गए। नेक्स्ट है यहाँ पे स्त्री की जांच में, देख लीजिए, स्त्री की जांच में amniotic fluid volume, fetal growth, FSH आदि को नोट करना चाहिए। स्त्री को शारीरिक मानसिक रूप से अस्पताल में प्रसव के लिए तैयार करना चाहिए। अब जांच, स्त्री का जब जांच करेंगे तो वहाँ क्या क्या चीज़ को देखेंगे, एमनियोटिक फ्लूइड, उल्बक द्रव पढ़ा चुके हैं क्या होता है उल्बक द्रव, एमनियोटिक फ्लूइड के बारे में चेक करेंगे कि कितना है अभी, समझ गए, कितना होना चाहिए ये भी बता चुके हैं। फीटल ग्रोथ मतलब भ्रूण का विकास कैसा है, समझ गए, इसका भी जांच करना चाहिए। F H S fetal heart sound कैसा आ रहा है, सही आ रहा है नहीं आ रहा है, इन आदि चीज़ों को नोट करेंगे, समझ गए। आगे है स्त्री को शारीरिक व मानसिक रूप से अस्पताल में डिलीवरी यानी प्रसव के लिए तैयार करना चाहिए ताकि उसे कोई डर न हो। तो ये कुछ जो है प्रसव से पहले का देखभाल है जिसको मैंने यहाँ पे लिखवा दिया। अब हम लोग चलते हैं आगे, प्रसव के बाद की देखभाल। और सबसे महत्वपूर्ण देखभाल यही प्रसव की बाद का देखभाल ही होता है। चूँकि चूँकि प्रसव के दौरान का जो देखभाल होगा पेरी ऑपरेटिव, वो तो सब नॉर्मल के तरह ही होगा, भले तीन हो चार हो वो बात अलग है, लेकिन होगा जो प्रोसेस होगा, जैसे उसका नाभि अम्बिलिकल कॉर्ड काटना हो, प्लेसेंटा कब निकलेगा, तो ये जो दौरान हो तो होगा, जैसे एक में होगा वैसे दूसरों में होगा, तीसरों में होगा, तो उसको प्रोसेस, उस लेबर के दौरान का प्रोसेस सब में सेम रहेगा, समझ गए। प्रसव के बाद देखभाल, इसका थोड़ा जटिलता जो है, अगर कोई एक बच्चे की माँ एक बच्चे का जन्म दी है और कोई अगर दो या फिर तीन बच्चे को जन्म दी है तो एक वाले से ज़्यादा कष्ट जो है जन्म देने के बाद दो से तीन वाले में होता है, समझ गए ना। तो इनको प्रसव के बाद देखभाल देना बहुत ज़रूरी होता है। ओके, कैसे, चलिए। पहला है ऑब्स्टेट्रिशियन की उपस्थिति में कुशल मिडवाइफ द्वारा परीक्षण करके निश्चित करना चाहिए कि प्रोलैप्स ऑफ कॉर्ड अथवा लिम्ब तो नहीं है। प्रसव के लिए सभी तैयारियां पूर्ण कर लेनी चाहिए। अब मैं आप लोग को पढ़ा चुका हूँ कि प्रोलैप्स कॉर्ड क्या होता है। प्रोलैप्स कॉर्ड होता है, आप लोग को पढ़ा चुके हैं कि जैसे बच्चा सर्विक्स के गेट पर आएगा, बाहर निकलेगा, तो उसके पहले जो है यह कॉर्ड ही, नाभि नाल ही पहले आ जाता है, तो वही कॉर्ड प्रोलैप्स होता है, समझ गए।
ये चीज़ें हो जाता है। अब ऑब्स्टेट्रिशियन जो होते हैं, समझ गए, प्रस्तुति जो रो, महिला रोगी, महिला विभाग एवं प्रस्तुति विभाग जो होता है ऑब्स्टेट्रिशियन, इनको उपस्थिति में ही एक मिडवाइफ जो दाई मिडवाइफ होती है उनके द्वारा प्रशिक्षण, समझ गए ना, परीक्षण मतलब एग्जामिनेशन करने के निश्चित करना चाहिए कि प्रोलैप्स ऑफ कॉर्ड नहीं है अथवा लिम्ब तो नहीं है। लिम्ब मतलब समझते हैं जो पैर वाला अंग है वो तो नहीं है। प्रसव के लिए सभी तैयारियां पूर्ण कर लेनी चाहिए। अगर ऐसा हो, ऐसा है या नहीं है इसका आपको निश्चित करना चाहिए और जो भी कंडीशन हो उसके बाद ही प्रसव के लिए तैयारी करनी चाहिए। तो ये हो गया पहला पॉइंट प्रसव के बाद, समझ गए। दूसरा है my dear, midwife को वेट एंड वॉच को अपनाना चाहिए क्योंकि शिशुओं का आकार छोटा होने के कारण तेजी से प्रसव क्रिया प्रारंभ हो सकती है। संक्रमण से बचाव के लिए प्रोफिलैक्टिक एंटीबायोटिक दी जानी चाहिए। अब देखिए मिडवाइफ को कह रहा है कि वेट एंड वॉच को अपनाना चाहिए। वेट एंड वॉच का मतलब है प्रतीक्षा करें और देखें कि शिशु जो है किस आकार में है, शिशु जो है किस आकार में है। शिशु छोटा होगा तो प्रसव तेजी से होगा, मतलब बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं होगा, अचानक से निकल जाएगा यूट्रस से बाहर झिल्ली फटने के बाद। अब ऐसी स्थिति में संक्रमण हो सकता है तो इसके लिए प्रोफिलैक्टिक एंटीबायोटिक दी जानी चाहिए। तो जो भी मिडवाइफ हो उसे वेट एंड वॉच जो है करना चाहिए ताकि शिशु के आकार अगर छोटा हो तो उसके कारण अगर तेज़ी से प्रारंभ क्रिया वो अगर उत्पन्न हो जाए तो उसको देख रेख करके जो है जल्दी नॉर्मल कर सके। ओके, तीसरा है प्रथम शिशु की डिलीवरी स्वतः स्पॉन्टेनियसली, समझ गए, स्वतः मतलब प्रथम शिशु की डिलीवरी स्वतः हो जाती है। इसमें अगर मल्टीपल पराय प्रेगनेंसी है, मल्टीपल प्रेगनेंसी है या जुड़वा है तो जो प्रथम शिशु अगर जन्म ले रहा है तो वह स्वतः हो जाएगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं होगा, इसमें कोई हस्तक्षेप या सहायता नहीं करनी होती है। यदि किसी प्रकार की देरी के कारण स्त्री को बेचैनी या फीटस डिस्ट्रेस होती है तो डिलीवरी फोर्सेप्स द्वारा कराई जा सकती है। अब मानिए किसी के दो बच्चे होना है, दो जुड़वा बच्चे हैं, दो बच्चे हैं गर्भ में, तो एक बच्चे पहला जो होगा उसमें कोई ज़्यादा हस्तक्षेप नहीं करना पड़ता है दाई को, मिडवाइफ को, और वह आसानी से जो है हो जाता है, ज़्यादा देरी नहीं लगता है। लेकिन अगर फिर भी अगर इस कंडीशन में अगर महिला में बेचैनी और बच्चा में कोई विकार उत्पन्न होने को हो तो जल्दी जो है फोर्सेप्स डिलीवरी से जो है हम फोर्सेप्स करा देते हैं, डिलीवरी करा देते हैं, समझ गए, जो कि फोर्सेप्स भी पढ़ा चुके हैं। चौथा है my dear, प्रथम शिशु के जन्म के बाद नाभि नाल को, कॉर्ड को डिस्टली एंड प्रॉक्सिमली क्लैंप करने के बीच से काट देना चाहिए। अधिक ब्लीडिंग ना हो सके वरना शिशु के लिए संकट हो सकता है। अब आपको पता है कि बच्चा जब गर्भ में रहता है, गर्भ से बाहर आने के बाद भी जो उसका नाभि नाल होता है वह प्लेसेंटा के साथ में यूट्रस बच्चे के जो है नाभि से जुड़ा हुआ होता है और इसी नाभि नाल के जरिए जो है बच्चा को पोषण, ब्लड, ऑक्सीजन सब चीज़ मिलता रहता है गर्भ में। तो बाहर आने के बाद भी लगा ही रहता है, उसको काटना पड़ता है। तो बच्चा जब आ जाए बाहर, ठीक है, तो जितना भी समय है उस समय के बाद डिस्टली और प्रोक्सिमली क्लैंप करके बीच से काटना चाहिए। मतलब इधर भी बांध दीजिए और इधर भी बांध दीजिए और तब बीच से जो है इसको क्या करेंगे, काट देंगे, ताकि जो है इधर का चीज़ इधर नहीं आएगा और इधर का जो ब्लड है इधर सिक्रेट नहीं होगा। अगर ज़्यादा ब्लीडिंग होगा तो फिर बच्चे के लिए संकट का स्थिति हो जाएगा, समझ गए ना, क्योंकि काटने से ब्लड आता है। यदि मैटरनल डिस्ट्रेस हो, मतलब माता को कोई विकार हो, तो ऑक्सीजन प्रोवाइड करनी चाहिए। प्रथम शिशु पर नंबर वन का लेबल लगा देना चाहिए। शिशु का लिंग तथा जन्म का समय भी नोट कर देना चाहिए, ताकि ये तय किया जा सके कि कौन बच्चा बड़ा है और कौन बच्चा छोटा है। जो बच्चा पहले आ गया इस दुनिया में वह बड़ा हो जाता है, उसका समय थोड़ा न थोड़ा समय का फर्क हो जाता है, तो इसलिए वह बड़ा हो जाता है, समझ गए। तो अगर मेटल डिस्ट्रेस हो तो ऑक्सीजन देंगे, साथ में प्रथम शिशु पर लव, लेवल वन का लेवल लगा देंगे और समय लिख देंगे, लिंग लिख देंगे, ताकि पता चलेगा कि कौन पहले हुआ कौन बाद में हुआ, इससे तय करना आसान होता है। छठा है, यदि आवश्यक हो तो पेरिपेनियम को क्षतिग्रस्त होने से बचाने के लिए पेरिनियम, देख लीजिए, यदि आवश्यक हो तो पेरिनियम, पेरिनियम वाला हिस्सा आपको पता है ना, मैं पढ़ा चुका हूँ कि जो भैजीना है, जैसे मानिए भैजीना है, भैजीना के ठीक के नीचे वाला कुछ एरिया होता है, ठीक नीचे वाला वही पेरिनियम एरिया होता है, समझ गए। तो इस पेरिनियम को क्षतिग्रस्त होने से बचाने के लिए एपिजियोटॉमी की जानी चाहिए, परंतु परफॉर्म करने से पूर्व, मतलब ये शुरू डिलीवरी शुरू करने से पूर्व एक परसेंट जाइलोकेन अथवा लिंगोकेन लोकल एनेस्थेसिया देनी चाहिए। अब मैं आपको एपिजियोटॉमी भी पढ़ा चुका हूँ कि पेरिपेनियम में जैसे ये भैजीना है महिला का, समझ गए, ये भैजीना समझ लीजिए, ये भैजीना है, ओके। अब यहाँ पर जो एरिया होता है, कुछ एरिया मानिए ये एरिया नीचे का पेरिनियम है, समझ गए, पेरिनियम है। तो चूँकि यहाँ पे स्किन मसल्स रहता है तो इसके ये छोटा पड़ने पर बच्चा अगर बाहर नहीं आ पाता है तो यहाँ पे नीचे से हल्का, ठीक इसके नीचे से भैजीना के ठीक नीचे पेरिनियम में थोड़ा चीरा लगाते हैं, जिसके कारण इसका द्वार बड़ा हो जाता है, बच्चा आसानी से आ जाता है। तो ये एपिजियोटॉमी की जानी चाहिए, समझ गए। पेरिनियम अगर क्षतिग्रस्त होने वाला हो, बच्चा का विकास ज़्यादा हो गया हो और बच्चा नहीं निकल रहा हो, जोर लगाएंगे तो पेरिनियम फट जाएगा, क्योंकि वह उतना मजबूत होता नहीं है, वहाँ पे एक झिल्ली सा स्किन लगा होता है बस।
तो ऐसे में क्यों ना हम उसको बचाने के लिए थोड़ा सा चीरा लगा देंगे, चीरा लगा देंगे आसानी से निकल जाएगा। चीरा लगाने से पहले हम वहाँ पे एक परसेंट जाइलोकॉन या फिर लिंग्नोकॉन एनेस्थेसिया लगाते हैं, समझ गए। आगे है my dear, सातवां है, प्रथम शिशु के जन्म के बाद मिडवाइफ को इंतजार करना चाहिए क्योंकि गर्भाशय की संकुचन पुनः लौटने में आधे घंटे तक समय लग सकता है। प्रथम शिशु के जन्म के पश्चात दूसरे शिशु की लाई तथा प्रस्तुति और उसकी फीटल हार्ट साउंड की जांच कर लेनी चाहिए। अब my dear होता यह है <clears throat> होता यह है कि प्रथम शिशु के जन्म के बाद जो मिडवाइफ है उसको जो है इंतज़ार करना चाहिए, क्योंकि दूसरे बच्चे अगर है गर्भ में तो उसको होने में थोड़ा सा समय लग सकता है। समय क्यों लग सकता है? क्योंकि ये जो प्रोसेस होता है इसमें सारा खेल यूट्रस कंट्रैक्शन का होता है। जब तक यूट्रस कंट्रैक्शन नहीं होगा तब तक बच्चा जो है बाहर नहीं आएगा। तो मान गए पहला बच्चा अगर जन्म ले चुका है तो दूसरा बच्चा होने के लिए फिर से यूट्रस को कंट्रैक्शन करना पड़ेगा, संकुचन करना पड़ेगा। और ऐसा थोड़ी ना है, मशीन मशीन थोड़ी ना है कि एक बच्चा जन्म दे दिया फिर से यूट्रस संकुचन होने लगा, बच्चा को धकेलने लगा अंदर से, ऐसा नहीं होता है। इसके लिए कुछ समय लग सकता है, तो इंतज़ार करना चाहिए, समझ गए। प्रथम शिशु के जन्म के बाद दूसरे शिशु के लिए उसका प्रेजेंटेशन और लाई और उसके F S H, F H S, fetal heart sound, इसको जांच करनी चाहिए जन्म कराने से पहले दूसरे बच्चे का भी, समझ गए। पहले देखिए, पहले लेबर कराने से पहले भी जांचते हैं और जब एक बच्चे का लेबर हो गया तो दूसरे बच्चे के लिए भी जो है फिर से हम ये सब चीज़ को जांचते हैं, पता करते हैं कि बच्चा सही सलामत तो है या नहीं है, समझ गए। आठवां है, यदि दूसरे की लाई लॉन्गिट्यूडनल हो तो ए, देख लीजिए ऑक्सीटोसिन ड्रिप चालू करके प्रसव करा देना चाहिए। अब यहाँ पे कह रहा है कि अगर दूसरे का लाई, समझ गए ना, लॉन्गिट्यूडनल हो तो उस कंडीशन में ऑक्सीटोसिन जो कि प्रेस यूट्रस के कंट्रैक्शन को बढ़ाता है प्रसव में, ऑक्सीटोसिन ड्रिप चालू करके प्रसव करा देना चाहिए, समझ गए। चलिए नौवां है यहाँ पे my dear, बहुत अच्छा है। देखिए यदि दूसरे शिशु की लाई ट्रांसवर्स अथवा ऑब्लिक हो तो इसकी जो है लाई को लॉन्गिट्यूडनल करने के लिए एक्सटर्नल सेफलिक वर्जन अथवा एक्सटर्नल पोडलिक वर्जन द्वारा प्रयास किया जाता है और प्रसव करा दिया जाता है। इसका कहने का मतलब है कि लाई अगर ट्रांसवर्स हो, ऑब्लिक हो, मतलब तिरछा हो ऐसे या फिर ऐसे हो, तो इस कारण लॉन्गिट्यूडनल इसे इस लाई को लॉन्गिट्यूडनल करने के लिए जो है लॉन्गिट्यूडनल करने के लिए सेफलिक वर्जन अथवा एक्सटर्नल पोडलिक वर्जन का प्रयास किया जाता है और तब प्रसव कराया जाता है। मतलब अगर शिशु अगर तिरछा हो, ऐसे हो, समझ गए, या फिर ऐसे हो, तो इस कंडीशन में पहले इसको जो है सीधा किया जाता है लॉन्गिट्यूडनल, ठीक है, तब बच्चा को जो है प्रसव करा दिया जाता है। किस वर्जन के द्वारा लॉन्गिट्यूडनल करते हैं? पोडलिक वर्जन, सेफलिक वर्जन, याद रखिएगा, ओके।
दसवां है my dear, दूसरे शिशु पर नंबर टू का लेब लगाकर लिंग अथवा जन्म का समय नोट कर देना चाहिए। अब जब जो ये चीज़ मैंने आपको पढ़ा रहा हूँ, अगर आप दो बार नहीं पढ़िएगा तो कहाँ से समझ में आएगा, नहीं समझ में आएगा, आपको बाउंस कर जाएगा। तो ये चीज़ें होता है। नंबर दूसरा जो बच्चा है उस पर दो का लेवल लगा दे, सिम जन्म समय लिंग उस पर नोट कर दे। ग्यारह, स्त्री को सेकेंड बेबी के जन्म के पश्चात आईवी इर्गोमेट्रिन दिया जाना चाहिए तथा उदर के निचले भाग की मालिश करनी चाहिए। अब यहाँ पे कह रहा है कि सेकेंड बेबी हो जाए तो उसके बाद आईवी मार्ग से जो है एर्गोमेट्रिन दिया जाना चाहिए, उदर के नीचे पेट के नीचे मालिश करनी चाहिए। तो ये चीज़ें होता है। प्लेसेंटा की डिलीवरी के बाद इसकी जांच करनी चाहिए। अगर प्लेसेंटा भी बाहर निकल जाए तो प्लेसेंटा की जांच करनी चाहिए कि प्लेसेंटा अपने साथ कोई मांस तो नहीं यूट्रस का खींच लाया है, समझ गए। इन्फेक्शन की रोकथाम करनी चाहिए जिसके लिए एंटीबायोटिक लगातार दिया जाता है, समझ गए। पोस्ट पोस्टपार्टम हेमरेज की रोकथाम करनी चाहिए। पोस्टपार्टम मतलब डिलीवरी के बाद जो बहुत सारा ब्लड होता है उसका रोकथाम करना चाहिए। पंद्रह है यहाँ पे देखिएगा, रोगी की नियमित टीपीआर बीपी नोट करनी चाहिए। थर्म देख लीजिए टेम्परेचर, पल्स, रिस्पायरेशन और बीपी को चेक करनी चाहिए लगातार, क्योंकि जटिलता होता है ये सब। ओके, स्त्री को शिशु को ब्रेस्ट फीडिंग कराने के लिए प्रोत्साहित किया जाना चाहिए। अब जो स्त्री है उसको चाहिए कि वो अपने शिशु को स्तनपान कराए, इसके लिए प्रोत्साहित करनी चाहिए। तो my dear यह हो गया, मैंने सोलह पॉइंट बताया प्रसव के बाद की देखभाल में। तो आप लोग समझिए कि क्या करना। ऊपर के दो तीन पॉइंट जो मैंने दिया था ना, वह प्रसव के दौरान का भी देखभाल इंक्लूड कर दिए थे, समझ लीजिए। तो वो समय जो था, ऊपर के जो एक दो पॉइंट देखे हैं इसी में प्रसव के बाद वाला में, वह प्रसव के दौरान का भी था, पेरी ऑपरेटिव का भी था। ओके, यहाँ पे देख लीजिए टोटल इंग्लिश दिया गया है, जो लोग इंग्लिश वाले हैं टोटल का इंग्लिश यहाँ पे मैंने दे रखा है, ठीक है। तो यह PDF एक ही वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप लोग वहाँ से कंप्लीट जो है क्लियर कर लीजिएगा, समझ गए ना। तो चलिए हम लोग यहाँ पे अब मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में। बाकी आप लोग अपना पढ़ाई जो है कंप्लीट रखिए, अगर नहीं पढ़िएगा तो my dear फिर आपको जो है दिक्कत होगा, समझ गए।